Dear students, welcome back. स्वागत है एक बार फिर से आपका। मुझे पता है मेरे कई स्टूडेंट इस वीडियो के लिए बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे जो फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम लिख रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में और कई अन्य यूनिवर्सिटी में आगे या लिख रहे होंगे। मुझे पता केवल दिल्ली यूनिवर्सिटी के बारे में, जिसमें मुझे बताया गया कि 6 मार्च को है, दो दिन बाद, <clears throat> दो दिन से कम। डियर स्टूडेंट, मैं जरूर कन्फेस करना चाहूंगा पहले कि मैं उतना मद, उतनी मदद नहीं कर पाया जितना मैंने सोचा था। आप समझ सकते हैं क्यों, ह्यूमन लिमिटेशंस मैं हमेशा कहता हूं। मैंने पूरी ईमानदारी से कोशिश की है, मेरे पास जितना भी समय है, आप अंदाज भी नहीं लगा सकते कि मैं किस तरह से ये टाइम चुरा के आपके लिए मैं लाया हूँ। तो और मुझे पता है कि ये क्यों मैं लाया हूँ, क्योंकि मैं जो आज डिस्कस करूंगा वो एग्जाम में आएगी। इसमें कोई जादू नहीं है, ये जस्ट एक, एक नॉलेज है कैसे आप समझ सकते हैं कि क्या आ सकता है, और वही आता है। सेटर भी उसी तरह सोचते हैं जैसे मैं सोचता हूं, बस इतनी सी बात है और कोई खास बात है नहीं। इससे आपको जो फायदा होता है उससे मैं एक तरह से अभिसिक्त हूं, मतलब आप कहें तो मैं सैचुरेटेड हूं। I feel so elated and happy जब मैं देखता हूं कि पेपर लगभग वैसे ही आया जैसा मैंने आपको कहा था। Let's hope God may bless us कि मैं जो आज डिस्कस कर रहा हूं वो भी उसी तरीके से आए जैसा मैं सोच रहा हूं। यदि ऐसा होगा तो अगेन खुशी होगी और ये एफर्ट बहुत ज्यादा उपयोगी होगा। अदरवाइज भी कुछ भी आए लेकिन डेफिनेटली आपको ये हेल्प करेगा video. So let us begin probable question, Colonialism and Nationalism in India, CNI FYUGP semester 1, BA Honours Pol Science. Let us begin. ये है सिलेबस, इस पे क्या ज्यादा बात करना। पहला जो है Colonialism एंड Nationalism है, जिस पे मैंने पूरी वीडियो बनाई कि मैं बना पाया। इस पे भी मैंने पूरी वीडियो बनाई, जो इम्पैक्ट था, हर तरह के इम्पैक्ट, जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हुए, जो उनकी आइडियोलॉजी थी सिविलाइजेशन मिशन की, और इनका इम्पैक्ट जो कॉलोनियल रूल का, agriculture, industry, land reform, ecology, सब पे मैंने वीडियो बनाया। यहाँ से आके मुझे टाइम बहुत कम मिलने लगा, मैंने इसको केवल मैं कवर कर पाया। जो उस समय में मेजर सोशियो, सोशियो रिलीजियस मूवमेंट हुए मैं नहीं कवर कर पाया, ये भी मैं नहीं डिस्कस कर पाया। उसके बाद मैंने इसको तो बिल्कुल ही मैं नहीं कर पाया, अगेन वेरी सॉरी। यहाँ पे भी मैं केवल पीजेंट एंड ट्राइबल मूवमेंट कर पाया। तो मुझे अफसोस है कि मैंने सोचा था कि मैं सब यूनिट को डिस्कस करूंगा, लेकिन मैं नहीं कर पाया। लेकिन मैंने जितना कर दिया है, आप डेफिनेटली 4 क्वेश्चन लिख सकते हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूं। आगे देखिए एक एक यूनिट वाइज। यदि हम अब probable क्वेश्चन को चले, Colonialism एंड Nationalism, जो पहला जो यूनिट 1 है उसमें पर्सपेक्टिव है दोनों के, Colonialism के और Nationalism के। इसमें आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आएगा। इनफैक्ट सबसे स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आएगा, आप एकदम मत घबराइए। जो सिलेबस में उसमें इज आर देयर लग करके क्वेश्चन बनेंगे। तो जैसे आपको आएगा कि critically analyse the Marxist and post colonial perspective on colonialism in India. आपको पता है कि मार्क्सिज्म ने कैसे देखा और उससे बहुत मिलता जुलता post colonial and subaltern perspective है। इसको मैंने डिटेल में अपने वीडियो में एनालाइज किया है, जो बहुत ही रेडिकल है, बहुत डिफरेंट है देखने का नजरिया लिबरलिज्म के या नेशनलिस्ट व्यू से देखने की, बहुत ही अलग व्यू है ये। तो इसको जरूर आप पढ़ लीजिए और बहुत आराम से आप इसको लिख सकते हैं। देन इसी से जुड़ा हुआ सेम टाइप के question, critically analyse the liberal perspective on colonialism. कैसे लिबरलिज्म ने कैसे देखा, कितना दो मुहा टाइप का था। एक तरफ जो है वो यूनिवर्सल ह्यूमन राइट की बात करते हैं, नेचुरल राइट की बात करते हैं, और उसी समय में वो जो है Colonialism को एक सिविलाइजेशन मिशन कह के जो है जस्टिफाई करते हैं, वहां के लोगों का एक्सप्लॉयटेशन खास करके इकोनॉमी को जस्टिफाई करते हैं। इस बेसिस पे, एक छिछला बेसिस की वो अपने प्रॉपर्टी का या अपने नेचुरल रिसोर्स का अच्छा उपयोग नहीं कर रहे हैं। एक तरह का समझिए कि अगेन मैं कहूंगा डुप्ली डुप्लीसी या दो मुहापन आप कह सकते हैं लिबरलिज्म का कंट्राडिक्शन, जिसको जिसके चलते आज लिबरलिज्म परेशानी में भी है, क्योंकि उसका नाता जोड़ा जाता है Colonialism से और वर्ल्ड वॉर से भी। देन थर्ड क्वेश्चन, तो ये तो बिल्कुल एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। उसी तरह से स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आपको अब है कि Nationalism जो हमारे यहाँ जो इंडियन नेशन और उसकी जो Nationalism की जो भावना है उसको भी अलग अलग नजरिए से लोगों ने एनालाइज किया। जैसे मार्क्सिस्ट सब सब अल्टर्न कर लीजिएगा तो Nationalism एक डेरिवेटिव डिस्कोर्स है, मतलब इंडियन नेशन टाइप की कोई चीज नहीं है, अलग अलग रीजन में है। और जो नेशनल मूवमेंट था वो बोर्जोजीज मूवमेंट था, वो पावर ब्रोकर थे, एक तरह से वो मिले हुए थे कॉलोनियल रूल के साथ में, और उन्होंने जो है मासेस को अपने साथ में बस ऐसे ही लिया अपने इंटरेस्ट के लिए, वो पावर को असर करना चाहते थे। तो इस टाइप की जो बहुत ही रेडिकल व्यू जो Nationalism का जो है मार्क्सिस्ट लेते हैं, सबअल्टर्न लेते हैं, मैंने अपने वीडियो में एनालाइज किया, आप इसको पढ़ लीजिए। ये क्वेश्चन आ सकता है, critically examine the Marxist and subaltern approaches to the study of nationalism in India. Then जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ सकता है इसमें, critically examine the nationalist and imperialist approach to the study of. अब यहाँ पे देखिए नेशनलिस्ट अप्रोच जो था वो एक तरह का रिवाइवलिस्ट था, वो go back to Veda type का हो गया, एंशिएंट सिविलाइजेशन, उससे वो जोड़ते थे भारत का भारतीय, मतलब जिसको हिंदू राष्ट्र कह लीजिए या भारत राष्ट्र की अवधारणा जो उस समय में थी वेद के समय में, उससे वो इंडिया को जोड़ते थे। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम ये हुई कि बीच में मुस्लिम आ गए, हजारों हजार साल का लगभग तो था ही, मतलब 600-700 ईस्वी में आए थे राजा बन करके, तो 12वीं शताब्दी में आए। तो फिर वहां पे प्रॉब्लम हुई कि उसको कैसे हम इंडियन Nationalism से जोड़ेंगे, और वहीं से सब परेशानी टू नेशन थ्योरी की शुरू हो गई। जो इंपीरियलिस्ट अप्रोच था वो जिसमें कि कैम्ब्रिज स्कूल भी आता है, वो तो इंडियन Nationalism को उसी तरह से मार्क्सिस्ट के जैसे वो मानते ही नहीं थे कि इंडिया एक नेशन है, इंडिया तो caste, creed, religion, linguistic group का एक समूह जैसा है। और वो कहते थे कि जो नेशनल मूवमेंट है ये अगेन धोखा है, मतलब ये तो एक भरमाने की बात है। जो यहाँ के बोर्जोजीज या नियो इलीट्स हैं वो जो हमने जो एक इंस्टीट्यूशनल सत्ता में भागीदारी दी है उसको वो हड़पना चाहते हैं। अदरवाइज इंडिया की जनता और जो कॉलोनियल रूल में कोई विरोधाभास नहीं है। इस टाइप की बातें इंपीरियलिस्ट अप्रोच कहते हैं। मैंने बहुत डिटेल में इसको बताया है, पढ़ लीजिएगा। देन एक पूंछ जैसा क्वेश्चन भी आ सकता है, what do you understand by Nationalism. तो इस वो भी मैंने डिस्कस किया है, नेशन की, की क्या मायने होते हैं, Nationalism का क्या मायने है, यूरोपियन Nationalism इंडियन Nationalism की भावना से कैसे अलग, ये सब मैंने डिस्कस किया है। Then discuss critically the nationalist approach to the study of Nationalism. इसमें क्रिटिकली में का मतलब ये है कि कैसे ये जो है हिंदू और मुस्लिम नेशन के डायरेक्शन में जो दो फाड़ हुआ है उस पर भी आपको जरूर चर्चा करनी चाहिए कि नेशनलिस्ट वैसे तो एकदम देशभक्त थे, लेकिन कहीं ना कहीं जो जो हिंदू जो मोटिव, हिंदू सिंबल और हिंदू सिविलाइजेशन से जब वो अटैच हुए तो मुस्लिम्स जो हैं वो अलग होते चले गए और फिर मुस्लिम लीग के स्थापना हुई और फिर टू नेशन थ्योरी का उसी बेसिस पे आना शुरू हो गया। तो ये क्वेश्चन, इसमें मैं कहूंगा कि ये स्टार क्वेश्चन है, ये आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। और यहाँ पे ये, ये दो क्वेश्चन को आप स्टार मानिए, बाकी देख लीजिए, हो सकता है ये भी, ये भी आए, तो इसको भी छोटा स्टार मान लीजिए। अब यहाँ आइए, इसके जो इम्पैक्ट पड़े इंडिया पे कॉलोनियल रूल का, ये भी मैंने पूरी वीडियो बनाई है। तो देखिए दो क्वेश्चन आप वहां से आपको मिल जाएगा और एक क्वेश्चन यहाँ से, तीन क्वेश्चन तो ऐसे ही आप लिख पाएंगे जितना मैंने वीडियो बनाया है। अब यहाँ देखिए, discuss the major constitutional development during the colonial rule and their impact on socio political development. तो जितना मैंने अपने वीडियो में दिया है, जितने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, वो सब का थोड़ा थोड़ा लिखिए, कैसे उसने जो है एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म इंडिया में बनाया, कैसे इन कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म ने इंडिया के डिफरेंट क्लासेस को, चाहे वो स्कूल के टीचर हो, चाहे म्यूनिसिपल के बॉडी के मेंबर हो, उन सबको सत्ता में भागीदारी दी। कैसे पहली बार 1909 की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से इलेक्शन का जो है एक फर्स्ट टाइम इंडिया में आया कि हम इलेक्ट करेंगे, फिर कैसे डायआर्ची के थ्रू चुने हुए जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो मंत्री बनने लगे, फिर कैसे प्रोविंशियल ऑटोनॉमी, तो काफी चीजें ऐसी की गई जो कि एक अच्छी बात थी और उससे इंडिया में डेमोक्रेसी की रूट पड़ी, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की जो मॉडर्न इंस्टीट्यूशन होता है उसकी नींव पड़ी और जनता ने को थोड़ी बहुत फील हुई कि सेल्फ गवर्नेंस होता क्या है। तो इन सबको आपको इसमें लिखना है। Then discuss in brief the colonial ideology of civilizing mission by the British rule. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको जस्ट एक उठा के दे दिया गया है, जो सिलेबस में लिखा है colonial ideology of civilization mission, उसी को ई जार लगा के बनाया गया और ये क्वेश्चन बहुत आने के चांस हैं। ये भी, ये भी स्टार है। तो इसको मैंने बिल्कुल अपने वीडियो में डिस्कस किया, क्योंकि क्या था ये लिबरल यही तो कहते थे कि भाई हमारा जो ये एक सिविलाइजेशन मिशन है, उनका कहना था कि ह्यूमन एक अनडिवाइडेड चेन है। ह्यूमनिज्म का यही था कि चाहे भारत के लोग हों चाहे ब्रिटिश, सब भाई भाई हैं। यदि एक भाई पीछे रह गया, एक भाइयों का ग्रुप, तो दूसरे भाई के ग्रुप जो आगे बढ़ गए उनको हाथ पकड़ के उठाना है, उनको सिविलाइज करना है, ये बारबेरियन रह गए हैं, इसीलिए हम वहां गए हैं आपको सेल्फ गवर्नमेंट, आपको पॉलिटिकल डेवलपमेंट, इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग सिखा करके फिर आपके हाथ में सत्ता देके हम आ जाएंगे, ये व्हाइट मैन्स बर्डन है। तो ये आइडियोलॉजी कैसे जो है उन्होंने एक धूर्तता भरी कह लीजिए अपने Colonialism को सभ्यता का चोला पहनाने के लिए दिया, इस तरह की बातें आपको लिखनी चाहिए। और कैसे Examine the impact of colonialism in shaping the civil and political administration in India. ये क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन बराबर है। ये बेसिकली उसी दूसरे लैंग्वेज में है कि आपको कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट में कैसे जो है सिविल एंड पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन दोनों में एक चेंज आई, कैसे रूल ऑफ लॉ एस्टैब्लिश हुआ पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में एंड सिविल एडमिनिस्ट्रेशन कैसे जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बनने लगी, रूल रेगुलेशन के बेसिस पे कोडिफिकेशन हो गई, जो, जो कलेक्टर का ऑफिस आया और जो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट आया, उससे जो सिविल एंड पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन पे काफी जो है फर्क पड़ा। ये आपको इसमें लिखना है, बेसिकली यही चीज लिखना है। Then British colonial economic policy led to the ruin of Indian artisanship, art and craftsmanship and industries. Do you agree with the statement? आपको बोलना है यस। मैंने कितनी बार अपने वीडियो में समझाया है इसको। दो तरीके से ब्रिटिश रूल ने इसको मारा कॉलोनी। पहले तो जब वहां इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन नहीं हुआ था यूरोप में या इंग्लैंड में, तो हमारे यहाँ कपड़े बनाने की, बुनकर की, लोहे के सामान बनाने की, नटराजा स्कल्पचर टाइप की बहुत art and craft and industry कारखाना घर घर में था। उसको पहले इन्होंने क्या किया कि जब ये शासक बने बंगाल के, तो ये मार मार के अपने पॉलिटिकल सत्ता का दुरुपयोग करके इन आर्टिजन से बहुत सस्ते दामों में उनकी चीजें खरीद लेते थे और उसको बहुत महंगे दाम में यूरोप में, अमेरिका में बेचते थे और पैसे कमाते थे। तो इससे बेचारे बिल्कुल इतने भी पैसे नहीं मिलते थे आर्टिजन को कि वो अपने कारखाने में या अपने टूल इंप्लीमेंट्स में उसको लगा सके, मतलब इन्वेस्ट कर सके। तो पहले तो इस तरह से उन्होंने मारा। बाद में जब वहां इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हो गया तब तो इनकी कमर ऐसे टूट गई कि वहां के मशीन वाले जो गुड्स थे उसको बिना इंपोर्ट ड्यूटी के इंडिया में डंप करना शुरू किया, तो ये बेचारे सीधे मर गए, उसका खत्म हो गया हमारा। इस तरह से उन्होंने रुइन किया। इसी को आपको लिखना है। Discuss the impact of colonial land revenue system and their administration on Indian agriculture. इसमें मैंने डिटेल में बताया है कि कैसे जो परमानेंट सेटलमेंट था बंगाल में और महलवारी सिस्टम तो बहुत कम मैंने बताया, उसको लिखना भी नहीं, और रैयतवारी जो है साउथ में मद्रास में, उसने वो सोच थोड़ी बहुत अच्छी हो सकती है और एक अलग तरह का था, लेकिन उसका इंप्लीमेंटेशन इतना खराब था कि उससे पूरी कमर जो है एग्रीकल्चर की टूट गई। और यहाँ पे एक और चीज हुआ, जब इंडस्ट्री कारखाना रियून हुआ तो सारे आर्टिजन जो हैं, कलाकार जो हैं, बेचारे खेती की तरफ भागे और खेती पे इतना लोड पड़ गया, वहां पहले से इतना लोड था कि वो और भी लोग वहां पे जो है लैंडलेस लेबरर की भरमार हो गई और, और भी रियून हो गया।
तो ये आपको एग्रीकल्चर को कैसे रियून किया इन्होंने, ये आपको लिखना है यहाँ पे। Discuss the policies of British colonial rule and their implementation on the environment and ecology. इस पे भी मैंने वीडियो में बताया है। फॉरेस्ट लॉ ने कैसे एनवायरनमेंट को खराब किया, रेलवे ट्रैक ने कितना बर्बाद किया, कितने जंगल काटे गए, और जो माइनिंग थी उसने कितना जो है लैंड को डिग्रेड किया और कितना बर्बाद किया, और किस तरह से ट्राइबल और फॉरेस्ट एरिया का जो है दोहन हुआ ब्रिटिश के टाइम में मिनरल निकालने के लिए, और अर्बनाइजेशन जिस तरीके से की गई, तो वो सारी चीजें जो हैं उसने हमारे उस समय से ही समझिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे क्वेश्चन मार्क लगा दिया। Do you think that the constitutional development in colonial India gradually expanded representation of social classes in public institution? Yes, यही तो मैं आपको बता रहा था, ये क्वेश्चन भी यही है कि कैसे जो है different government of India act ने जो है पहले इंडियन काउंसिल एक्ट और फिर उसके बाद Indian government of India act successive 1909 से लेके 1935 तक कैसे जो है स्लोली हर क्लास को जो है, जैसे कि उन्होंने सेपरेट रिप्रेजेंटेशन दिया बहुत सारे क्लास को, केवल मुसलमानों को नहीं, सिख को भी, वुमेन को, वर्किंग क्लास को, एस टी एस सी को, तो उससे भी सबका पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन तो डेफिनेटली बढ़ा। Give argument and supporting example from government of India acts made by the colonial rule. तो ये भी लगभग यही क्वेश्चन है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट एक एकदम पोटेंशियल पूछने वाला है, और ये वाला क्वेश्चन तो बहुत ज्यादा चांस है कि ये पूछा जाए, colonial ideology, ideology of civilization mission, and जो इसका इंपैक्ट पड़ा है एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री पे कैसे रियून किया है, ये तीन क्वेश्चन इससे आने की बहुत ज्यादा चांस। आइए अब आइए, ये टॉपिक जो मैंने एकदम बिल्कुल नहीं छुआ है, लेकिन आप चाहें तो इसको छोड़ सकते हैं, लेकिन यदि आपने दूसरी जगह से पढ़ा है तो इसमें कोई बहुत दिक्कत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि ये आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि expansion of its social base, तो ये काफी क्वेश्चन उस डायरेक्शन में पूछा जाएगा। सो, ये देख आपको ज्यादा ध्यान रखिए कि ये कहीं ना कहीं जरूर आएगा कि कैसे नेशनलिस्ट पॉलिटिक्स या नेशनल मूवमेंट इलिटिस्ट था शुरू में, बहुत बोर्जोजीज था, मतलब जो प्रोफेशनल लर्नेड और मिडिल क्लास जो है वो उसके लीडरशिप भी दे रहे हैं, वही उसको अटेंड भी कर रहे हैं, और बाद में कैसे गांधी जी के आने से और उससे पहले जो गरम दल के लोग थे, स्वदेशी आंदोलन जो रेडिकलिस्ट थे वो कैसे, और खासकर बाद में सोशलिस्ट रेडिकलिस्ट भी जैसे चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, उनने, उन्होंने कैसे सोशल बेस को एक मास मूवमेंट में कन्वर्ट किया। पहले जो है रेडिकलिस्ट एंड, एंड कह लीजिए कि जो रिवोल्यूशनिस्ट थे और, और जो मिलिटेंट नेशनलिस्ट थे, तिलक, लाल बाल पाल और बाद में गांधी जी, ये ज्यादा इसमें फोकस है। इसके अलावा जो गांधी जी का जो तीन मूवमेंट है, नॉन कॉपरेशन, सिविल डिसोबीडियंस और क्विट इंडिया, और उन तीनों के कंपैरिजन की किसमें कैसी स्ट्रेटजी थी, यही इसमें पूछा जाता है।
Critically analyse the civil disobedience movement launched under the leadership of Mahatma Gandhi. बहुत ही run of the mill question है, आपको जैसे आप हमेशा से लिखते आए उस तरह से लिखेंगे, लेकिन चूंकि अब आप ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं तो आपको बहुत चीजें बहुत आपको क्रिटिकली भी लिखना चाहिए कि इसमें कमी कहाँ रह गई। जैसे कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट क्यों बंद हुआ, ये बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं। क्यों गांधी इरविन पैक्ट के बाद बंद कर दिया गया जबकि पीक पे था? क्या गांधी जी को ये फील होता था कि इसमें कुछ ज्यादा मिलिटेंसी आ रही है, जैसे कि नॉन कॉपरेशन में आ गई, और उस टाइप की चीजें भी इसमें, इसमें जो, जो लोगों का पार्टिसिपेशन था वो कितना था, किस किस एरिया में था, नहीं था, ये सब चीजें भी बतानी चाहिए। Critically examine the significance of the Quit India movement in India's freedom struggle. सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि ये मा, मतलब कि मास मूवमेंट था, एक्चुअल ट्रू मास मूवमेंट, और इसमें कोई लीडरशिप नहीं था, सारे लीडर को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो स्पॉन्टेनियस, स्वतः जनित जो लोग रोड पे निकल आए थे। How was the movement different from the non cooperation movement? क्योंकि उस समय लीडरशिप था और वहां से गाइड हो रहा था। ये जो है फ्रॉम बॉटम हो गया, वो फ्रॉम टॉप था, ये मतलब कि लोगों का सेल्फ मूवमेंट बन गया ये। And the civil disobedience, civil disobedience भी जो है ऊपर से गाइडेड मूवमेंट था। तो इन दोनों में डिफरेंस आपको पूछा जा रहा है। What were the factors responsible for the formation of the Muslim League? आपको बताना है कि अब वहीं से जो नेशनलिस्ट पॉलिटिक्स जब शुरू हुई ना, जो रिवाइवलिस्ट, जो Hindu motifs, Hindu symbols, Hindu civilization, तो फिर कहीं ना कहीं मुस्लिम लोगों को लाया कि उनको भी अपनी जो है कल्चर, अपना वजूद जो इंडिया, यूनिफाइड इंडिया में, उसको बनाए रखें कैसे, उसके लिए उन्होंने फिर मुस्लिम लीग बनाया। ऑफकोर्स ये एक इलिटिस्ट जमींदारों की संस्था थी, लेकिन बाद में वो, वो भी जो है मास को उन्होंने अपने साथ लिया, मुस्लिम मासेस को। और इससे जो है राइज ऑफ कम्युनल पॉलिटिक्स हुई, जो नाइनटीन ट्वेंटीज के बाद सर चढ़ के बोलने लगी। इधर हिंदू महासभा बना, उधर मुस्लिम लीग, फिर आरएसएस की स्थापना हुई, और फिर फुल ब्लोन जो है थर्टीज और फोर्टीज तो इंडिया में कम्युनल पॉलिटिक्स का दौर रहा, और उसकी परिणति या उसका आउटकम जो है टू नेशन थ्योरी और पार्टीशन में हुआ। Discuss the social base from a program from a program and political method of Swadeshi and radical nationalism. ये जो मैंने आपको कहा ना कि गांधी जी के आने के पहले जो स्वदेशी और रेडिकल नेशनलिस्ट ने मास बेस को बढ़ाया, उस समय तक तो बिल्कुल ये बोर्जोजिस था और इलिटिस्ट था ये नेशनल मूवमेंट। लेकिन तिलक जी ने वहां पे गणेश उत्सव मना करके और बहुत सारे और मेथड से लाल बाल पाल, मतलब लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, इन लोगों ने फिर बाद में जो अरविंदो घोष थे या जो रेडिकल जो सोशलिस्ट थे लाइक भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, राजगुरु, इन लोगों ने भी इसको बहुत मास बेस दिया इसको, तो वही चीज यहाँ पूछा जा रहा है। Do you agree that Indian national movement acquired a mass character under leadership of Gandhi ji? बिल्कुल, कौन कहेगा नहीं। और अगेन देखिए expansion of its social base से ये सब क्वेश्चन निकल रहा है, कैसे नेशनल मूवमेंट पैन इंडिया और पैन जो है क्लासेस बना, हर क्लास इसमें शामिल होने लगे, पीजेंट शामिल होने लगे, ट्राइबल शामिल होने लगे। ताना भगत मूवमेंट चला, मैंने आपको बताया है, वो लोग गांधी के भक्त होते थे, गांधी को जो है ट्राइबल अपना देवता तरह मानने लगे, किसान मानने लगे, लेबर वर्कर जो है वो निकल के चले आए। फिर उसके बाद तो सिपाही लोग जो है उसके साथ में हो गए, डॉक यार्ड जो है वो उसमें शामिल हुए, जो जो नेवी में म्यूटनी हुई, तो मतलब हर तबका जो है वो गांधी जी के इन्फ्लुएंस में नेशनल मूवमेंट में शामिल हो गया और एक मास कैरेक्टर आया। Discuss as to how the radicals, वही जो रेडिकल मतलब लाल बाल पाल एंड अदर्स जो रेडिकल सोशलिस्ट थे, contributed to the expansion of the mission, ये कुछ मिसप्रिंटिंग है, सोशल बेस होगा, social base during the freedom struggle. तो आप देख रहे हैं कि सोशल बेस का कैसे एक्सपेंशन हुआ, ये एक कोर थीम है जो बार बार आपको क्वेश्चन में आ सकता है, इसको ध्यान रखिएगा। Explain the factors and circumstances leading to the partition of India, एकदम एक run of the mill routine question, but again very important question. इसमें आपको कैसे जो है मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, फिर कैसे सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया, कैसे हिंदू महासभा बनी, आरएसएस बनी, और फिर जो है इन सब से कैसे जो है एक हिंदू राष्ट्र अलग धारा में बहने लगी, मुस्लिम राष्ट्र अलग धारा में, और वो टू नेशन थ्योरी में बदल गई, और अंत में जो है वो पार्टीशन हो गया इंडिया का, तो जो कि एक दुखद ही माना जाएगा। तो इन सब को जो फैक्टर भी मैंने बताया वही सब मेन फैक्टर थे, उसको आपको एक्सप्लेन करना है। अब आइए ये वाली जिसमें कि मैंने एक वीडियो में बना पाया, discuss the factors and strategies and impact and impact of the 1857 war of independence. ये मेरे वीडियो को देख लीजिए, पूरी तरीके से मैंने इसको बताया है। ये भी बताया कि discuss the major factors responsible for the failure of 1857 war of independence. देखिए एक लाइन में समझिए तो मुगल सल्तनत के अंदर कौन जाने के लिए तैयार था? क्या हम समय में वापस जा सकते हैं? ऑफ कोर्स 1857 का जो विद्रोह था या कह लीजिए अपराइजिंग था, उसमें समतावादी समाज की भी झलक थी कि समाज में ना जमींदार होगा ना कोई मलजूम किसान होगा, सब एक होंगे। तो उन्होंने जो भी सिंबल थे एट्रोसिटीज के, एक्सप्लॉयटेशन के, सब पे अटैक किया। लेकिन उन्होंने जो मुगलिया सल्तनत को अपना लीडर मान लिया और उसके जो लीडर वो वो लोग थे जो कि उस समय के इंटाइटल्ड क्लास से, चाहे नाना साहेब हो, चाहे रानी राजा रानी झांसी हो, उससे कहीं ना कहीं जनता अलग हो गई कि हम इनके अंदर में फिर क्यों जाएं। आखिर कुछ भी है तो ब्रिटिश रूल तो एक, एक एनोनिमस इम्पर्सनल ब्यूरोक्रेटिक रूल है जो कि रूल ऑफ लॉ की बात करता तो है, इंस्टीट्यूशन बनाता तो है, जनता को भागीदारी देता तो है, नेम से कि सही मिनिस्टर चुन के आते तो हैं, तो आएंगे। ऑफकोर्स ये सब बाद में हुआ, लेकिन आशा तो थी कि ये सब होगा। और फिर हम मुगल सल्तनत के अंदर, तो ये जो था, इस यही मेन मेरे रीजन से इसके फेलियर का रीजन, के पास विजन आगे की नहीं थी, ये बैकवर्ड सोच में थे। Analyse the nature and contribution of major social and religious reform movement in colonial India. उस समय में, मतलब कि 1857 का जो समय था, चाहे इसमें सती प्रथा का उन्मूलन ले लीजिए, बाल विवाह को रोकना, विधवा विवाह करवाना, और बहुत सारे तमाम जो है रिफॉर्म किए गए। लॉर्ड विलियम बेंटिक इसमें बहुत बड़ा रोल उन्होंने निभाया। तो ये जो है इसका कितना रोल था, इवन ग्राम पंचायत सबके भी, मतलब आप एडमिनिस्ट्रेशन में कहिएगा तो काफी जो है रिफॉर्म किए गए, उसका क्या जो है इम्पैक्ट रहा। इसका एक इम्पैक्ट तो ये रहा कि 1857 हो गया तो अंग्रेज डर गए कि भाई यहाँ पे कोई सोशियो कल्चरल रिफॉर्म नहीं करना है, रिलीजियस रिफॉर्म नहीं करना है। लेकिन उससे एक बहुत बड़ी ताकत भी हमारे समाज को मिली, क्योंकि सोशियो कल्चरल रिफॉर्म जरूरत था, बगैर उसके इंडिपेंडेंस का कोई मायने नहीं था। यदि हम बाल विवाह करते रहते, पर्दा प्रथा रहती, सती जैसी चीजें रहती, तो फिर आजाद होने का मतलब क्या है। तो इसलिए उसकी, इससे औरतों को बल मिला, वो सामाजिक जीवन में आए, एजुकेशन भी लेने लगी औरतें, तो काफी चीजें इसमें बहुत सारे सब अल्टर्न, ट्राइबल, पीजेंट लोग भी जो है वो कॉन्शियसनेस उसमें जगी, तो काफी सारे फायदे सोशियो रिलीजन मूवमेंट की हुई। बाद में वही बल मिला हमें नेशनल मूवमेंट के लिए। Discuss the education policy of British India, जो लॉर्ड मैकेले ने जो लाया था एजुकेशनल रिपोर्ट 1985, सॉरी 1935 में परहैप्स, नो 1835 में आप देख लीजिएगा। And role and impact of the rise of the new middle class on the socio political domain. अब देखिए लॉर्ड मैकेले, मैकेले ने जो इंग्लिश एजुकेशन लाया उसके बारे में आपको लिखना है। उससे एक घाटा तो जरूर हुआ कि हम लोग सैकड़ों सालों के लिए मेंटली गुलाम हो गए, अंग्रेजी लैंग्वेज के दास बन गए, उनके कल्चर के दास बन गए, लेकिन उससे फायदा भी बहुत हुआ। एक सबसे बड़ा फायदा हुआ कि यही अंग्रेजी पढ़े हुए जो लीडर थे वो नेशनल मूवमेंट के लीडर बने, चाहे गांधी, नेहरू, पटेल, राजेंद्र प्रसाद, जो भी आप देख लीजिए, अंबेडकर, सब उसी शिक्षा व्यवस्था के प्रोडक्ट थे। सेकेंड ये हुआ कि आज के समय में यदि हम, हमारी ताकत है तो सबसे बड़ी जो मिडिल क्लास है जो अंग्रेजी बोलती है और वो प्रोफेशनल है, उतना बड़ा 600 मिलियन का कोई किसी कंट्री के पास नहीं। चाइना अंग्रेजी नहीं बोलता है, जापान अंग्रेजी नहीं बोलता है उस तरीके से, स्पेन नहीं बोलता, फ्रांस नहीं बोलता, तो अमेरिका, इंग्लैंड और इंडिया यही जो है अंग्रेजी एक्चुअल बोलने वाले कंट्री है, थोड़ी बहुत पाकिस्तान <clears throat> और भी जैसे जो इंडियन सब कंटिनेंट के हैं।
ये एक फायदा हुआ। तो उसका असर जो आपको लिखना है कि नेशनल मूवमेंट की लीडरशिप हमें यहीं से मिली। इसके अलावा जो अंग्रेजी सीखे हुए लोगों ने लिबरलिज्म को जाना, इनलाइटनमेंट को जाना, वहां के सोशियो रिलीजियस मूवमेंट को समझा और उस समाज में जो अच्छी बातें हैं उसको यहाँ पे लाया, तो इससे डेफिनेटली बहुत फायदा हुआ। लेकिन जो मैंने कहा कि उससे कुछ नुकसान भी तो हुई, दोनों को आप लिख सकते हैं। अब आइए फाइनली यदि देखें सोशल मूवमेंट, जिसमें मैंने केवल ट्राइबल और पीजेंट का मैं आपको कर पाया, लेकिन उससे एक क्वेश्चन डेफिनेटली होगा तो आपको बन जाएगी। देखिए, examine the reason for the growth of major, यहाँ पे पीजेंट दे दीजिए, फार्मर्स लिख दीजिएगा, पीजेंट, या जल्दी से मैं लिख रहा हूँ तो फार्मर पीजेंट होगा, and tribal movements in colonial India and explain the strategies they adopted. ये मैंने पूरी तरह डिस्कस किया है। ट्राइबल दुखी थे फॉरेस्ट लॉ से, उनके यहाँ दिकूज जो घुस आए थे, मतलब मनी लेंडर, जमींदार और ट्रेडर, मर्चेंट, उससे वो दुखी थे। उनकी जो पूरी चीफ की पावर छीन गई थी, उनका जो लैंड राइट्स था ट्रेडिशनल उसको खत्म कर दिया गया था, उनकी जो जो सिंपल कलेक्टिव लाइफ थे उसको ही बर्बाद कर दिया गया था। और जो किसान थे वो तो मैंने आपको बताया ही कि वो जो परमानेंट सेटलमेंट या रैयतवारी में जो एक्सेस टैक्स कलेक्शन था, एडमिनिस्ट्रेशन था, और वहां भी जो मनी लेंडर और कॉलोनियल और जो रेवेन्यू ऑफिशियल्स और ट्रेडर मर्चेंट, इनका एक तरह से जो एक्सप्लॉयटेशन था, इसके चलते दोनों ग्रुप जो है वो विद्रोह पे उतारू हो गए। उनकी जो स्ट्रेटजी भी मैंने आपको डिस्कस किया है, उसका इंपैक्ट भी बताया है। सेम क्वेश्चन फिर पूछ रहे हैं, examine the role and contribution of peasant and tribal movement in the national independence movement. In fact इन दोनों के और साथ में लेबर वर्कर के आने से ही ये मास मूवमेंट बना। यही एक लाइन का है, उसके अलावा तो बहुत कुछ आप लिख सकते हैं। Discuss the role of Jyotiba Phule. अब ये एंटी कास्ट मूवमेंट पे एक दो क्वेश्चन है। Discuss the role of Jyotiba Phule and Ambedkar in anti Brahmanical movement and politics during the colonial India. आप इसमें सत्य शोधक समाज और अंबेडकर की जो एनहाइलेशन ऑफ कास्ट और उनकी जो दलित पॉलिटिक्स थी जिसका कि असर अभी तक है, कितने ही जो है पार्टी दलित पॉलिटिक्स के ही बैनर तले जो है वो आगे चलती हैं। और एंटी कास्ट मूवमेंट साउथ में तो बहुत बड़ा उसने रोल अपनाया, एंटी ब्राह्मणिकल मूवमेंट कर लीजिए, और नॉर्थ में भी जो है वो मंडल कमीशन की आज तक रिवर्बेशन है, तो उसकी शुरुआत उसी से हुई थी। और इससे जो है सब अल्टर्न क्लास को जो एक कॉन्शियसनेस आई, पॉलिटिकल बल मिला, वो सबको भी आपको इसमें लिखना है। Analyse the rise, growth and significance of Brahmanical anti Brahmanical politics during the Indian freedom struggle. ये दोनों क्वेश्चन एकदम एक है, कैसे उसने जो है ये एक धारा में मिल गए नेशनल मूवमेंट से, जो एंटी ब्राह्मणिकल मूवमेंट था, तो उसको आपको लिखना है। National movement gave an opportunity to the women to participate in public sphere, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इनफैक्ट देखिए, वुमेन का जो पार्टिसिपेशन है वो जैसे वेस्ट में था वैसे इंडिया में था, मतलब वो जो है पब्लिक डोमेन में तो उनको आने ही नहीं दिया जाता था, वो पर्दे के पीछे रहती थी, बाल विवाह, सती प्रथा एंड ऑल सब कुरीति को झेलती थी, ना उनको इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस था ना कोई हक था।
इनहेरिटेंस का राइट था नहीं था, तो पब्लिक स्फेयर में तो क्या था, कोई, कोई नहीं आती थी। लेकिन नेशनल मूवमेंट जब, जब भी इस टाइप का मास मूवमेंट होता है उसमें औरतों को एक, एक तरह का मौका मिल जाता है और वो, वो रोड पे निकल आई। वो गांधी जी के सिविल डिसोबीडियंस में आ गई, क्विट इंडिया मूवमेंट में आ गई, और ना आसफ अली एंड सरोजिनी नायडू जैसे तमाम और भी हजारों लाखों औरतें, तो इससे उनको, और वो फिर वापस नहीं गई। एक बार जब वुमेन की शक्ति एजेंसी जो है वो सामने आ गई। लेकिन यहाँ बहुत इंटरेस्टिंग ये हुआ कि जो औरतों का जो रिफॉर्म था, चाहे वो सती प्रथा को हटाना हो, चाहे बाल विवाह विधवा, इसमें ना औरतों का रोल बहुत कम था, उसके लंबरदार पुरुष बन गए, चाहे वो तिलक जी बन गए या उधर ब्रह्म समाज के जो लोग थे केशव चंद्र सेन एंड अदर्स, राजा राम मोहन रॉय, यहाँ पे एम जी रानाडे। तो इनका ये था कि औरत, भाई औरत तो सब्जेक्ट है, औरत के तो हित, हित की बात हम करेंगे और हम उनको दायरा देंगे कि वो कितने दूर रहे, इस दायरे से तो तुम बाहर जाओ मत। मतलब कि जो वुमेन, इंडियन वुमेन की जो रोल है, माँ का, बहन का, सीता जैसी छवि, उससे बाहर मत निकलो। ये आपको समझना पड़ेगा और लिखना भी पड़ेगा कि वुमेन को जो है दो तरह की मूवमेंट आप देखेंगे। एक है पंडिता रमाबाई जैसी, जिसमें औरत अपनी एजेंसी का इंडिपेंडेंट इस्तेमाल करती है और वो रेडिकल हो जाती है, वो बिल्कुल कास्ट सिस्टम या हिंदू रिलीजन इसको तोड़ने की बात करती है, जो उनको एक परिधि में बांधा गया है उससे वो हट करके बात करती हैं। और एक है आप देखेंगे यदि एम जी रानाडे की जो पत्नी है या बहुत सारे और ताराबाई शिंदे और वो उसी दायरे में रह करके जो इंडियन के जो दायरा है उस दायरे में ही रह करके जो है वो औरतों के उत्थान की बात करती हैं, लेकिन वो रेडिकलाइज नहीं होती हैं और वो जो परंपरा जो है उससे वो अलग नहीं हट पाती हैं। और उससे थर्ड देखिएगा तो वहां पे वो बिल्कुल एक सब्जेक्ट है बस, मतलब कि औरत जैसे कि दलितों का हम उठा रहे हैं और उठाने वाले कौन है तो पंडित हैं। इसी तरीके से जो लोग औरतों के आवाज उठा रहे हैं वो कौन है, वो खुद जो है वो पैट्रियार्कल सोसाइटी के लंबरदार हैं। तो इस तरह की आप औरतों का देखेंगे कि अधिकतर औरतों का जो मूवमेंट था या पार्टिसिपेशन था वो मर्दों के बनाए हुए घेरों के अंदर हुआ और मर्दों के द्वारा हुआ। लेकिन जब भी औरतों ने उस दायरे को लांघने की कोशिश की, जैसे पंडिता रमाबाई, तो लोग उस पर बहुत अनकंफर्टेबल उन्होंने फील किया। यहां तक कि तिलक हो चाहे विवेकानंद हो, सब जो है वो रमाबाई के अगेंस्ट हो गए थे। इस बात को आपको समझना चाहिए। In light of this statement, discuss the nature of women's participation in social affairs during the colonial. तो ये जो मैंने आपको बताया है इसको अलग इसी ढंग से आप यदि एक्सप्लेन कर देंगे। Discuss the nature, strategies and role of peasant and worker movement in freedom struggle. Peasant का तो मैंने आपको वीडियो बनाया, वर्कर का चलिए थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। देखिए जैसे वुमेन का आपने देखा इंटरेस्टिंग एक एंगल था कि वो किस तरीके से नेशनल मूवमेंट से जुड़े या सोशल रिफॉर्म मूवमेंट से औरतों का क्या नाता था। उसी तरीके से यदि आप देखेंगे वर्कर कैसे नेशनल मूवमेंट से जुड़े, या वर्कर ने जो अपनी मूवमेंट चलाई या अपनी जो आंदोलन चलाई उसका स्वरूप कैसा था, उसमें भी आप दो चीजें देखेंगे। एक देखेंगे कि वर्कर की अपनी ओन एजेंसी है, अपना ओन लीडरशिप है, अपना ओन एजेंडा है और वो खुद इंडिपेंडेंटली लड़ रहे हैं, लेकिन वो लोकलाइज्ड है, किसी मिल में, किसी फैक्ट्री में, किसी माइनिंग में वो लड़ रहे हैं। दूसरा आप देखेंगे कि उसकी, उनकी जो एजेंडा को बड़े-बड़े लीडर उठा रहे हैं, अहमदाबाद मिल मजदूर है तो गांधी जी उठा रहे हैं, पटेल उठा रहे हैं, बिग कांग्रेस के लीडर उठा रहे हैं, सुभाष चंद्र बोस उठा रहे हैं, वो एक है, वो नेशनल मूवमेंट की तरफ जुड़ा हुआ दिखता है। और थर्ड यदि आप देखिएगा तो एक कम्युनिस्ट वहां पे घुस आते हैं, और है तो वो भी बाहर से ही, कम्युनिस्ट लीडरशिप भी एक एक्सटर्नल लीडरशिप है, लेकिन वो काफी रेडिकल होता है और उसमें जो है वो कास्ट और रिलीजन में जो बटे हुए वर्कर होते हैं उसको वो एक पाटते हैं और वर्कर की पूरी रेडिकल मूवमेंट की बात करते हैं। यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग बात वर्कर के मूवमेंट में हुई थी कि शुरू में, जैसे देखिए इंडिया में वर्कर या मिल मजदूर कब शुरू हुए, अठारह सौ चौवन में जूट मिल खुलता है पंजाब में, सॉरी बंगाल में, और अठारह सौ पचपन छप्पन में जो है वो कॉटन मिल गुजरात महाराष्ट्र में, इसी से शुरुआत होती है। फिर माइनिंग के खुलते हैं, फिर रेलवे खुलते हैं, फिर स्टील प्लांट जो है जमशेदजी टाटा जमशेदपुर में करते हैं और मिल मजदूर की शुरुआत होती है। अब बाद में रेलवे में, पोर्ट में काफी लोग आए इस तरह से। तो आप यदि इसको देखेंगे तो एक अजीब सी हुई, लोग गांव से आते थे, वो किसान होते थे, अब यहाँ वो वर्कर कहला, कहला रहे हैं, लेकिन वो बटे हुए हैं जात में, रिलीजन में। पता लगा वर्कर के जो मोहल्ले हैं उसमें ब्राह्मण वर्कर अलग रह रहे हैं और वो दलित जो है अलग रह रहे हैं, क्षत्रिय अलग रह रहे हैं, इस टाइप के जो है वो हिंदू अलग, मुस्लिम अलग। तो ये लोग कभी जो है वो कॉन्शियसनेस यहाँ डेवलप नहीं कर पाए जो वेस्ट में हुआ कि हम एक क्लास हैं, गरीब हैं, वर्कर क्लास है, कैपिटलिस्ट से लड़ना है। यहाँ पे जो है वो अभी भी वो कास्ट और अपने वो रिलीजियन, लैंग्वेज इससे जुड़े हुए रहे और इसमें बहुत मशक्कत करनी पड़ी बाद के लीडर्स को, खास करके कम्युनिस्ट लीडर्स को बहुत मशक्कत करनी पड़ी कि इसको, इस क्लीवेज को तोड़े और उनको एक क्लास कॉन्शियसनेस दे जो मार्क्स ने कहा था, और तब जाकर के जो है वो एक लेबर मूवमेंट बन पाया और बाद में वो तो वो, वो काफी जो है पोटेंट हो गया नेशनल मूवमेंट में। दूसरी जो इंटरेस्टिंग बात ये है, ये किसानों के साथ भी है, जरा आप गौर कीजिएगा, दोनों को मैं एक साथ बता रहा हूं। कांग्रेस के साथ बड़ा डिलेमा था। ये एक तरफ जो है जमींदारों की भी पार्टी थी, मिल मजदूरों की भी पार्टी थी, गांधी जी के बहुत अच्छे संबंध थे, बिरला से हो चाहे जमनालाल बजाज एंड मेनी अदर जो है, और एक तरफ वो मास मूवमेंट के लिए किसान और वर्कर को भी अपने साथ लेते थे। लेकिन जब भी ये दोनों बहुत रेडिकलाइज हो जाते थे तो वो किसके अगेंस्ट लड़ेंगे? अपने ही मिल मालिक के अगेंस्ट में, अपने ही जो है वो जमींदारों के अगेंस्ट में, तो कांग्रेस सहम जाती थी और फिर जो है वो बीच बचाव का रास्ता करती थी। तो ये जो एक तरह कह सकते हैं कि कांग्रेस का दुमोहापन जो था, ये लोगों को पसंद नहीं आता था। किसान लोगों को लगता था कि कांग्रेस जो है एक सीमा के बाद हमारा हक नहीं करेगी, ये कैपिटलिस्ट का साथ देगी, ये जमींदारों का साथ, लैंडेड लोगों का साथ देगी। तो ये कांग्रेस को हमेशा से ही डायलेमा रहा। एक दूसरी और इंटरेस्टिंग डायलेमा भी होती थी, मिल मालिक यदि गोरा है तो फिर मजदूरों को भड़काना बहुत आसान, कह रहे अंग्रेज है इसको तो मारो पीटो या इसके अगेंस्ट जाओ, ये तो देश हित में नहीं है। लेकिन यदि कोई हिंदू है तो क्या करोगे? कोई अपना खुद नेशनलिस्ट है जो चंदा भी देता है कांग्रेस को, तो फिर कैसे उसके अगेंस्ट जाओगे? ये सारी डिलेमा को झेलना पड़ता था उस समय में दोनों, कांग्रेस पार्टी को भी और जो इस आंदोलन में शामिल होते थे उनको भी। ये सारी चीजों को भी आपको इसमें लिखना चाहिए। So dear student, I hope कि आधे घंटे का वीडियो आपको बहुत मदद करेगा। मुझे पता है कि हजारों स्टूडेंट इसको देखेंगे और मुझे बहुत खुशी होगी यदि इसी तरह के पैटर्न पे क्वेश्चन आएगा, जिसका मुझे पूरा विश्वास है। और मैं फिर से एक बार बोल रहा हूं कि सॉरी, ह्यूमन लिमिटेशंस है कि मैं उतना नहीं कर पाया, आपको अंदाजा भी नहीं है कि मैं किस तरह से ये वीडियो बना रहा हूं, लेकिन फिर भी, और यदि आपको ये पसंद आया हो, डेफिनेटली आएगा, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और इसकी जो पीपीटी वीडियो की पीडीएफ है वो मैंने सारी डाल दी है। यहाँ जो आप, आपकी जो वेबसाइट है POL SCIENCE HELP dot in, वहाँ जाइए और वहाँ पे ये लिंक जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा उसको क्लिक कीजिए, आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कीजिए। वीडियो को अभी तो छत्तीस घंटे से भी ज़्यादा है, आप दस बार देख सकते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ सात आठ बार तो जरूर वीडियो को देखिए, पहली बार फुल स्पीड में और लास्ट में तो टू पॉइंट फाइव करके देखिए, बहुत जल्दी जल्दी में देख सकते हैं। इस तरीके से आज आप मुझसे जुड़ सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं। मैं हमेशा जो भी इंटरेस्टिंग और जो मतलब सही तरह से पूछे गए सवाल होता है उसका जरूर मैं जवाब देता हूं। लंबे लंबे ऐसा मत पूछिए सर इस क्वेश्चन का जवाब हमको दीजिए सौ वर्ड में, इस तरह का मत क्वेश्चन पूछिए। लेकिन अदरवाइज यदि आप कोई भी सवाल पूछेंगे, कुछ भी अपनी तकलीफ बताएंगे तो मैं जरूर आपको जवाब दूंगा। मिलिए मुझसे, मिलते हैं सेमेस्टर एग्जाम के बाद। मुझे सेकंड सेमेस्टर की भी सिलेबस मिल गई है और फॉर्चुनेटली वो बिल्कुल नाइन्टी परसेंट वही सिलेबस है जो पहले की है, तो मुझे मेरा काम बहुत आसान हो गया। उसमें EXAM GUIDE भी ऑलमोस्ट बनी हुई है, उसको थोड़ा बहुत ठीक कर देंगे। सो बी हैप्पी कि आपका सेकेंड सेमेस्टर में कोई परेशानी नहीं होने वाली है। बाय।